सूत्र A cross B cross C बराबर होता है A dot C times B minus A dot B times C का सत्यापन कीजिए, जबकि हमें ए बी सी ये तीन सदिश दिए गए हैं। तो पहले प्रश्न को लेते हैं। ए बराबर क्या है? हमें मिला है ए बराबर आई प्लस जे माइनस दो के, बी मिला है दो आई माइनस जे प्लस के और सी हमें सदिश मिला है आई प्लस तीन जे माइनस के। अब हम लेफ्ट हैंड साइड को पहले लेते हैं। यहाँ हमें A cross B cross C को ज्ञात करना है। अब देखो बी क्रॉस सी यहाँ ब्रैकेट में है, तो हम पहले बी क्रॉस सी को ज्ञात करेंगे। लेफ्ट हैंड साइड को हम सरल करते हैं। यहाँ हमें A cross B cross C bracket में है, इसका मान ज्ञात करना है। बी क्रॉस सी को हमें ज्ञात करने के लिए एक सारणिक बनाई, आई जे के लिखा। यहाँ दूसरी पंक्ति में हम सदिश बी में जो आई जे के के गुणांक हैं उनको लिखा, तो दो माइनस एक एक, दो माइनस एक एक लिखा। ये हमारी दूसरी पंक्ति हो गई। तीसरी पंक्ति में हमको सी सदिश के आई जे के के गुणांक लिखने हैं, अर्थात मान कितना लिखेंगे, एक तीन माइनस एक। ये हमारी तीसरी पंक्ति हो गई। सारणिक को सरल करें तो मान निकालते हैं। सारणिक का प्रसार करने से आई गुणा हो गया एक माइनस तीन माइनस जे गुणा हो गया माइनस दो माइनस एक प्लस के गुणा हो गया छः प्लस एक। ये हम जब जैसे हम तीन इंटू तीन का प्रसार करते हैं सारणिक का मान क्या आ गया, माइनस दो आई प्लस तीन जे प्लस सात के। ये हमारा बी क्रॉस सी आ गया। अब हमें A cross B cross C को ज्ञात करना है, तो A cross B cross C क्या हो जाएगा, पुनः आई जे के पहली पंक्ति में लिखा, दूसरी पंक्ति में अब हम लिखेंगे सदिश ए के आई जे के के गुणांक। तो सदिश ए के आई जे के के गुणांक क्या है, एक एक माइनस दो। तो हमने दूसरी पंक्ति में एक एक माइनस दो लिख दिया, अर्थात सदिश ए के जो आई जे के के गुणांक हैं उनको लिखा है दूसरी पंक्ति में। तीसरी पंक्ति किसकी होगी, बी क्रॉस सी में जो हमने प्राप्त किया है उनके आई जे के के गुणांक माइनस दो तीन सात, माइनस दो तीन सात बी क्रॉस सी के आई जे के के गुणांकों से हमारी तीसरी पंक्ति बनी है। सरल किया, तीन इंटू तीन के क्रम के सारणिक का प्रसार किया, मान आ गया आई सात प्लस छः माइनस जे सात माइनस चार प्लस के तीन प्लस दो, अर्थात मान आ गया तेरह आई माइनस तीन जे प्लस पांच के। यह हमारा पहला समीकरण हो गया। अर्थात हमने left hand side A cross bracket में जबकि है बी क्रॉस सी, इसका मान ज्ञात कर लिया है। ये मान तेरह आई माइनस तीन जे प्लस पांच के के बराबर है।
अब हम राइट हैंड साइड लेते हैं। तो राइट हैंड साइड हमारा क्या है? देखो, सूत्र सत्यापित करने के लिए राइट हैंड साइड हमारा है A dot C times B minus A dot B times C के। तो हम राइट हैंड साइड में क्या पाते हैं? राइट हैंड साइड हमारा हो गया A dot C times B minus A dot B times C के। ये हमारा राइट हैंड साइड है। अब हम पहले ए डॉट सी निकालते हैं। तो ए सदिश हमारा है i plus J minus दो के डॉट सी अर्थात i plus तीन j minus k। Dot product में i dot i एक होता है, j dot j एक होता है और k डॉट के एक होता है। इन मानों को तो हमें लेना है, शेष मानों को के शेष के मान जीरो होंगे, अर्थात एक गुणा एक प्लस एक गुणा कितना हो जाएगा तीन, जे के लिए ले लिया, के के लिए कितना हो जाएगा माइनस दो गुणा माइनस एक, तो माइनस दो गुणा माइनस एक, मान कैलकुलेट किया तो एक प्लस तीन प्लस दो मान आ गया छह। तो ए डॉट सी का मान छह के बराबर है। अब हमें क्या ज्ञात करना चाहिए? A dot B. A dot B का मान क्या हो गया? सदिश ए अर्थात i plus J minus दो के डॉट दो i minus j plus k। Calculate किया तो i dot i से हो गया एक गुणा दो प्लस जे डॉट जे से हो गया एक गुणा माइनस एक प्लस माइनस दो गुणा एक, के डॉट के बराबर एक। अन्य मान शून्य है। कैलकुलेट किया तो मान आ गया दो माइनस एक माइनस दो अर्थात माइनस एक। ए डॉट सी हमारा छह है, ए डॉट बी हमारा माइनस एक है, मान रख दिया तो राइट हैंड साइड हो गया छह टाइम्स बी सदिश दो i minus j plus k minus, अब क्योंकि यहां पहले से माइनस है तो ये हो गया प्लस एक गुणा सदिश सी अर्थात i plus तीन जे माइनस के। कैलकुलेट किया, मान आ गया तेरह आई माइनस तीन जे प्लस पांच के। यही हमने सदिश, यही हमने समीकरण एक में अर्थात लेफ्ट हैंड साइड में प्राप्त किया है। तो समीकरण एक और दो से स्पष्ट है left hand side equal to right hand side इति सिद्धम। अब दूसरे प्रश्न में भी हम देखते हैं कि हमें इसी प्रकार से ए बी सी सदिश मिले हैं और हमको सत्यापित करना है सूत्र, तो इसलिए प्रश्न एक की भांति दूसरा प्रश्न आप स्वयं करें।